हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। एंड आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ वो है CRUD operations के CRUD operations हम कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इसमें मैं जो database ले रहा हूँ वो है MongoDB एंड जो फ्रेमवर्क मैं यूज़ करने वाला हूँ वो है Gin। तो इन दोनों चीज़ों को यूज़ करते हुए हम जो है CRUD इंप्लीमेंट करेंगे। एंड CRUD का जिनको मतलब नहीं पता है, फुल फॉर्म नहीं पता है, उनके लिए मैं बता देता हूँ। सी मतलब होता है क्रिएट करना, आर मतलब होता है रीड करना, अपडेट मतलब यू मतलब होता है अपडेट करना, डी मतलब होता है डिलीट करना। ये गाइस, ये सारी मैनिपुलेशन जो होती है ये हम डेटा के साथ करते हैं जो भी डीबी के अंदर पड़ा होता है। तो अगर किसी को कुछ इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग का भाई है जो आप लोगों की हेल्प करेगा। तो यहाँ पे मैं इसको CRUD इम्प्लीमेंटेशन आप लोगों को पूरा फुल फ्लेज जो है वो करके दिखाऊंगा। एंड जो आप मतलब डेटा इंसर्शन है वो कैसे हो रहा है, अपडेट है वो कैसे हो रहा है, डिलीट है जो वो कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें मैं वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। अपनी जो कुर्सी की पेटी है उसको बांध लीजिए ताकि आप लोगों को कोई डिस्टर्ब ना करे। ठीक है गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं वन बाय वन पहले कोड जो है वो रीड करूंगा ताकि जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है वो यहाँ पे हो जाए। यहाँ पे मैंने जो इंटरफेसेस हैं वो भी इम्प्लीमेंट किए हुए हैं, मेथड्स हैं वो भी इम्प्लीमेंट किए हुए हैं, एंड कुछ और चीज़ें भी हैं जैसे जो हमने जिनके रिगार्डिंग मेथड्स जो थे, कॉन्टेक्स्ट के मेथड्स जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर कवर किए थे, तो वो भी यहाँ पे यूज़ हो रहे हैं। तो उनको मैंने, जैसे मैंने उस वीडियो में बताया था कि मैं आगे फर्दर यूज़ करूँगा, तो यहाँ पे मैंने कुछ जो हैं वो यहाँ पे यूज़ किए हुए हैं। तो अगर किसी को वो नहीं पता है तो उन वीडियोस का जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप लोग जो है वहाँ पे जाके रीड कर सकें, समझ सकें उन चीज़ों को। तो चलिए बढ़ते हैं स्ट्रक्ट की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक स्ट्रक्ट डिक्लेयर किया हुआ है जो कि है डेटा। अब वो डेटा के अंदर क्या है, एक आईडी है, एक नेम है एंड एक ईमेल है। अब ये आईडी क्या है, एक यूनिक, मतलब एक यूनिक सीक्वेंस नंबर बोल सकते हो, एक यूनिक नंबर बोल सकते हो और एक की बोल सकते हो। एंड ये ये इसकी टाइप क्या है, प्रिमिटिव ऑब्जेक्ट आईडी। अब इसका क्या मतलब है गाइस, जो MongoDB है वो समझता है ऑब्जेक्ट आईडीज को। MongoDB का एक सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि वो मतलब जब भी आप उसमें रिकॉर्ड एंटर करते हैं तो वो खुद से ही एक आईडी है जो वो प्रोवाइड कर देता है, जिसको वो डिनोट करता है अंडरस्कोर आईडी से। तो ये हमने प्रिमिटिव ऑब्जेक्ट आईडी इसीलिए लिया हुआ है यहाँ पे ताकि हम MongoDB के साथ अच्छे से डील कर पाए, मतलब अपनी जो क्वेरीज हैं वो लगा पाए। Name as a string and email जो एज ए स्ट्रिंग ले रखा है, तो इसमें तो कोई आप लोगों को डाउट होगा नहीं। हाँ, अब कई लोगों को मन में ये होगा कि ये क्या लिख रखा है, जेसन आईडी, जे बीसन अंडरस्कोर आईडी और ओमिटएम्प्टी, ये क्या चीजें हैं। तो गाइस वीडियो के साथ बने रहें ताकि आप लोगों को ये बहुत ही अच्छे से समझ आ जाए ये चीजें, क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें हैं बट हैं बहुत पावरफुल चीजें। तो जो जेसन है वो हमारा, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर बताया था कि डील करता है हमारे फ्रंट एंड डेटा के साथ, जो एपीआई के अंदर जेसन डेटा आ रहा है उसके साथ।
एंड जो बीसन है ये किसके साथ डील करता है, ये करता है database के साथ। जो हम जैसे भी हम MongoDB यूज कर रहे हैं तो MongoDB में जो ये कीज रिप्रेजेंटेशन होती है वो होती है बीसन में, BSON। जैसे जेसन होता है वैसे ही एक बीसन भी होता है। अब आशा करता हूँ आप लोगों को जो जे, जे, जेसन एंड बीसन यूज किया हुआ ये समझ में आ गया होगा। ऐसे ही मैंने नेम के लिए कर रखा है, ऐसा ही मैंने ईमेल के लिए करा हुआ है। तो ये था जेसन एंड बीसन की कहानी। अब आते हैं ओमिट एम्प्टी। ओमिट एम्प्टी क्या है? ओमिट एम्प्टी का मतलब ये है कि अगर आईडी फ्रंट एंड से मतलब एपीआई के अंदर ये आईडी आ रही है तो ठीक है मैं कंज्यूम कर लूंगा, अगर नहीं आ रही है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं उसको छोड़ दूंगा। मतलब मैं इसको ये बता रहा हूं कि ये आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और सेम फॉर मैंने इसके लिए बताया है कि ये आईडी जो है अंडरस्कोर आईडी आ सकती है database से और नहीं भी आ सकती। मान लो आप लोगों को कुछ मतलब सिलेक्टेड फील्ड्स चाहिए, लाइक नेम और ईमेल चाहिए, आईडी नहीं चाहिए, तो मैंने इसीलिए ये यहाँ पे लिखा है कि हो सकता है कि मैं वो मंगवाऊं भी और नहीं भी मंगवाऊं। आशा करता हूँ आप लोगों को ओमिट एम्प्टी है जो वो भी समझ में आ चुका होगा। अब जो ये स्ट्रक्ट है ये बिल्कुल ऊपर वाले का बिल्कुल क्लोन है, बट यहाँ पे जो आईडी मैंने ले रखा है वो एज ए स्ट्रिंग है। अब ये स्ट्रिंग क्यों है? अब गाइस जब भी आप फ्रंट मतलब एपीआई में डेटा भेजते हैं वो स्ट्रिंग, इंटीजर, फ्लोट इन वैल्यूज में लेता है, वो कभी भी जो ऑब्जेक्ट आईडी है वो उसमें नहीं लेता डेटा। तो आपको जो आईडी है वो एज ए स्ट्रिंग भेजना पड़ेगा एंड उसकी जो आगे फर्दर मैनिपुलेशंस हैं, मतलब प्रीमिटिव जो पैकेज है उसके अंदर की चीज मेथड जो है वो एक्सेस करने के बाद आप लोग जो जो होंगे ये इस आईडी को, इस स्ट्रिंग आईडी को चेंज करोगे किसके अंदर, ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर। हाँ जी भाई साहब, मैं यही बता रहा हूँ कि आईडी को आप क्या करोगे, चेंज करोगे किसके अंदर, प्रीमिटिव ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर। तो इसीलिए मैंने ये सेकंड स्ट्रक्ट है जो यहाँ पे लिया हुआ है। अब किसी को प्रिमिटिव के बारे में नहीं पता तो ये मोंगो ड्राइवर जो है उसकी लाइब्रेरी के अंदर ही आता है, तो आप वहां से देख सकते हैं, इसको कंज्यूम कर सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारे मैनेजर की तरफ। मैनेजर गाइस वही काम कर रहा है जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर मतलब बताया था, जो MongoDB का कनेक्शन क्रिएट कर रहा था। तो सेम मैनेजर यहीं पे है एंड उसका एक वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है। अब ये मैनेजर है जो उसके अंदर उसकी फंक्शनैलिटी क्या है, उसके प्रिविलेजेस क्या हैं, अब मैंने ये वो बता दिए हैं। वो इंटरफेसेस के अंदर मल्टीपल मेथड्स हैं जो मैंने यहाँ पे इंप्लीमेंट किए हुए हैं, लाइक इंसर्ट करना, गेट ऑल करना, डिलीट डेटा मतलब कोई भी डेटा को डिलीट करना, अपडेट डेटा मतलब किसी भी डेटा को अपडेट करना। हाँ जी भैया, आपका ध्यान इधर ही है ना, क्योंकि हम क्या इंप्लीमेंट कर रहे हैं, CRUD operation इंप्लीमेंट कर रहे हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, क्रिएट, डिलीट और गेट एंड अपडेट तो करेंगे ना, तो इसीलिए हमने यही जो चीज़ें मेथड्स हैं वो यहाँ पे मैनेजर के अंदर उसको प्रिविलेज दे दी कि भाई तेरे अंदर ये मेथड्स हैं एंड ये हम आगे यूज करेंगे। तो आशा करता हूँ ये मैनेजर जो होगा वो समझ में आ चुका होगा आप लोगों को।
ये लास्ट वीडियो की तरह मैंने इसको बड़े ही अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ, हर एक लाइन का मतलब बताया हुआ है कि जो डीबी कनेक्ट करते वक्त हम MongoDB जब कनेक्ट कर रहे हैं तो वो कैसे कर रहे हैं, उसका क्या मतलब है। तो ये सारी चीज़ें मैंने लास्ट वीडियो के अंदर कवर की हुई हैं, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं। मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Same for closing function guys, ये मैं इसीलिए स्किप कर रहा हूं ताकि मैं जो ये वीडियो जिसके लिए बना रहा हूं वो स्पेसिफिक चीज जो है हम यहाँ पे यूज कर सकें। तो लास्ट वीडियो के अंदर जो मैंने कनेक्शन बनाया था वो मेन के अंदर बनाया था। अब मैं जो है इनिट फंक्शन क्यों यूज कर रहा हूँ गाइज, मान लो मेरे को जो था कि मैं एक यूजर को पहले से ही एक मतलब मतलब एंटर करवाना चाहता हूँ डीबी के अंदर, तो वो मैं कैसे करवा सकता हूँ? तो मेरे को इनिट फंक्शन यूज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब भी मैं चाहता हूँ कि मेरी application रन हो तो उससे पहले ही जो वो यूजर है वो ऑटोमेटिकली database में सेव हो जाए। तो अभी के लिए जो मैं इसको इनिट फंक्शन में इसीलिए कॉल करवा रहा हूँ ताकि जो मेरा डीबी का कनेक्शन है वो पहले ही क्रिएट हो जाए, मेरे को कोई एपीआई इनिट करनी पड़े उसके लिए, ताकि मेरा जो डीबी कनेक्शन है वो बाद में बने। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इनिट फंक्शन यूज किया है। आप लोग भी इसको ऐसे कर सकते हो। अगर आप लोगों ने एपीआई के अंदर कनेक्ट कनेक्टिविटी बनानी है तो आप लोग एपीआई के अंदर भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये है गाइस जिनका इंजन एंड उसके particular routes corresponding to routes. R dot post मतलब जिसके अंदर डेटा आएगा एंड उसको हम क्रिएट करेंगे। पोस्ट मतलब क्रिएट, गेट मतलब गेट करना, डिलीट मतलब किसी भी डेटा को डिलीट करना, पुट मतलब किसी भी डेटा को अपडेट करना। तो ये मेथड्स हैं गाइस, ये इतने ही नहीं हैं और भी बहुत सारे हैं। अभी के लिए हम CRUD बना रहे हैं तो चार मेथड जो है मैंडेटरी, तो वो वही हमने यूज किए हैं। तो अभी बढ़ते हैं इस, इनकी जो कंट्रोलर है उनकी तरफ। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इंसर्ट डेटा, उसके आर्गुमेंट में क्या है, जिनका जो है वो कॉन्टेक्स्ट पास किया हुआ है। अगर फिर भी मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर रहा हूं कि किसी को कॉन्टेक्स्ट के रिगार्डिंग कोई भी क्लैरिटी नहीं है तो उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन जो है, ओ सॉरी, उस वीडियो का जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप लोग जो है वहां पे जाके देख सकते हैं। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं, एक डेटा, एक वेरिएबल ले लिया जो कि डेटा टाइप का था, जो हमने ऊपर डिक्लेयर किया था यहाँ पे, ये वाला, इसके नाम का एक वेरिएबल ले लिया। एंड then उसके बाद हमने क्या किया, उसको बाइंड जेसन, मतलब हम कॉन्टेक्स्ट के अंदर वाले मेथड हैं जो वो अभी एक्सेस कर रहे हैं गाइस, ध्यान दें इसमें। तो उसका एरर जो है हमने यहाँ पे चेक किया, मतलब अगर कोई भी चोरी होगी वो यहाँ पे पकड़ी जाएगी, एंड अगर कोई भी चोरी ना हुई तो वो क्या होगा कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो इंसर्ट हो जाएगा, एंड उसके बाद जो हमारा सक्सेस है वो कॉल हो जाएगा। ये थी इंसर्ट की फंक्शनैलिटी। अभी हम बढ़ते हैं गेट ऑल की फंक्शनैलिटी पे। गेट ऑल में क्या है, बेसिकली इसमें हम सीधा डीबी में के अंदर क्वेरी मार रहे हैं कि भी तू सारा डेटा ला के दे दे एक पर्टिकुलर कलेक्शन से।
तो वो डेटा के अंदर डेटा आ जाएगा, एरर के अंदर एरर आ जाएगा। अभी अगर किसी को ये डाउट हो कि मेथड्स कहाँ हैं डीबी के, तो गाइज लाइन वाइज लाइन करने का ही मकसद है मेरा कि ताकि आप लोगों का जो फ्लो है वो ना टूटे एंड आप पजल ना हो किसी भी चीज में। अभी के लिए आप ये समझें कि ये database को सीधा कॉल मार रहे हैं, जो मैनेजर है हम उसको यूज करके उसके अंदर की जो प्रिविलेज है उनको एक्सेस कर रहे हैं। यहाँ पे मैं इनके मेथड्स को है वो पर्टिकुलर एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप लोगों को अच्छे से हर एक चीज समझ में आ जाए। यहाँ पे हमने उसकी चोरी पकड़ी है, अगर कोई आती है तो, अदरवाइज जो डेटा को है वो एज इट इज रिटर्न करवा दिया। अब डिलीट के लिए भी क्या है, हम क्वेरी पैरामीटर का इस यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट का फिर से एक मेथड यूज हो रहा है क्वेरी। हम आईडी को है जो वो कंज्यूम कर रहे हैं एंड उसको प्रिमिटिव के साथ, जैसा कि मैंने ऊपर बोला था जब मैं स्ट्रक्ट एक्सप्लेन कर रहा था कि प्रिमिटिव जो आईडी स्ट्रिंग में आ रही है उसको हमने क्या मतलब क्या किया, एक ऑब्जेक्ट हेक्स में कन्वर्ट किया, उसको ऑब्जेक्ट आईडी बनाया, स्ट्रिंग को कन्वर्ट किया ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर एंड उसके बाद हमने क्या किया, डिलीट मेथड जो है database का उसके अंदर उसको पास किया ताकि मैं पर्टिकुलर डेटा है जो वो डिलीट कर पाऊं। तो ऐसे ही मैंने यहाँ पे एक अपडेट डेटा है जो उसका भी फंक्शन बना रखा है, उसके अंदर मैंने क्या बना रखा है, दो, दोनों स्ट्रक्ट बेसिकली यहाँ पे यूज किए हुए हैं कि फ्रंट एंड के साथ जो डेटा मतलब स्ट्रक्ट है जो डील करेगा, मतलब कि एपीआई के अंदर जितना भी डेटा आ रहा होगा उसके साथ जो डील करेगा वो क्या है, डेटा टू, उसको हम बाइंड कर रहे हैं एक मतलब कॉन्टेक्स्ट के मेथड्स के साथ, जो डेटा आ रहा है उसको कॉन्टेक्स्ट के मेथड के साथ मतलब हम बाइंड कर रहे हैं। अगर उसमें कोई भी गड़बड़ होगी तो वो एरर के अंदर आ जाएगी, वरना क्या उसके जो आईडी है हमने वो जो स्ट्रिंग में पास किया था उसको हमने कन्वर्ट किया, ऑब्जेक्ट आईडी बनाया। अगर उसके दौरान कोई भी दिक्कत आती है तो वो एरर यहाँ पे कैच हो जाएगा, अदरवाइज हमने वो ऑब्जेक्ट आईडी किसको असाइन करवाई हुई है, जो हमारा प्रिमिटिव ऑब्जेक्ट के साथ था, ये जो सबसे पहले वाला स्ट्रक्ट था गाइस, तो हमने उसी के अंदर ये चीजें हैं जो असाइन करा दी, जो डेटा हमने फ्रंट एंड से भेजा था हमने एपीआई के अंदर भेजा था एंड उसके बाद हमने उसको क्या किया, डीबी के अंदर कॉल लगा दी ताकि वो डेटा को अपडेट कर सके पर्टिकुलर डेटा रिकॉर्ड को। एंड उसके बाद हमने अगर उसके दौरान कोई भी एरर आता तो यहाँ पे हमने उसको कैच किया हुआ है, अदरवाइज क्या है कि सक्सेस डेटा मतलब अपडेटेड हो चुका है हमारा डेटा। तो गाइज ये थे हमारी एपीआईज। अब हम डिस्कस करते हैं कि जो हमने डीबीज के रिगार्डिंग कोई भी मतलब मेथड जो है जो बेसिकली ऊपर इंटरफेसेस के अंदर डिक्लेयर किए हुए थे यहाँ पे, तो हम अभी सारे जो हैं उनके मतलब उनके ऊपर समझेंगे उनको कि क्या हमने बनाया हुआ है उसको।
तो पहला जो है वो है इंसर्ट, मतलब के डेटा को क्रिएट करना। तो उसका एक रिसीवर है। अब मैं मेथड्स बोल रहा हूँ तो मतलब क्या है, मेथड्स का कुछ रिसीवर तो होगा ही। तो यहाँ पे मैनेजर जो है वो रिसीवर है, इसके अंदर के जो आर्गूमेंट्स हैं, इसके अंदर की जो प्रॉपर्टीज हैं, हम उनको एक्सेस कर सकते हैं इस पर्टिकुलर मेथड के अंदर। तो वही हमने किया हुआ है कि इस मैनेजर के अंदर क्या था, डीबी का कनेक्शन था, हमने कनेक्शन को यूज करके database के साथ कनेक्टिविटी की, यहाँ पे database को मेंशन करके। देन उसके बाद हमने उसको कलेक्शन जो थी वो भी मेंशन की कि इस कलेक्शन के साथ मेरे को कनेक्टिविटी बनानी है पर्टिकुलर। देन उसके बाद वो यहाँ पे हमने एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करवा लिया। अब यहाँ पे मेरे को पता चल गया कि database कौन सा है एंड कलेक्शन कौन सा है। उसके अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, एक रिकॉर्ड को इंसर्ट करना चाहता हूँ। अब ये इंसर्ट वन क्या कंज्यूम करता है, ये बेसिकली एक कॉन्टेक्स्ट लेता है एंड उसके बाद एक डॉक्यूमेंट लेता है एंड उसके बाद कुछ ऑप्शंस जो होते हैं, पैरामीटर, ऑप्शनल पैरामीटर्स होते हैं वो लेता है। अब ये यहाँ पे क्या है, मैंने कॉन्टेक्स्ट डॉट टू डू डाल रखा है। अब इसका क्या मतलब है, अब जो कॉन्टेक्स्ट जो कॉन्टेक्स्ट डॉट टू डू है वो क्या है कि जब हमें ये ना पता हो कि कौन सा कंटेक्स्ट यूज होना है और या फिर कोई कॉन्टेक्स्ट जो है वो मतलब अवेलेबल ना हो इस चीज के लिए, तो, तो हम ये मेथड जो है वो यूज करते हैं context dot to do. And उसके बाद जो हमने इसके अंदर डेटा पास किया था हमने वो यहाँ पे पास कर दिया एंड ये रिजल्ट में के लेके आएगा एक जो पर्टिकुलर मतलब इन, इंसर्शन वन रिजल्ट जो है वो लेके आएगा। उसके अंदर हमने क्या कर रखा है, जो उसकी आईडी थी, जो उसकी की थी, प्राइमरी की थी, उसको यहाँ पे प्रिंट करवाया हुआ। अगर कोई उस दौरान एरर आता है तो हमने यहाँ पे वो भी रिटर्न करवाया हुआ है। अब ऐसा ही गेट ऑल के साथ है, इसके अंदर थोड़ी सी जो है वो मतलब ये इसका फंक्शन जो है लंबा है, क्योंकि गेट ऑल में क्या है, अगर हमारे database में कलेक्शन के अंदर 50 रिकॉर्ड होंगे तो ये 50 के 50 ले आएगा, क्योंकि अभी जो है मैंने उसको सारे रिकॉर्ड गेट करने के लिए बोला हुआ है। जो फर्स्ट लाइन थी गाइस वो तो वैसी ही है, ये database के साथ कनेक्शन बना रहा है एंड कलेक्शन के साथ कनेक्शन बना रहा है। देन उसके बाद हमने यहाँ पे ऑप्शनल पैरामीटर हैं जो वो दिए हुए हैं, मतलब कि उसको मतलब ये ऑप्शनल पैरामीटर्स क्या होते हैं कि हमने कोई मतलब लिमिट लगानी है, या फिर मान लो कि हमें कोई स्पेसिफिक रिकॉर्ड्स तक ही उसको फैच करना है, या कोई पर्टिकुलर रिकॉर्ड्स हमने जो है फैच करने हैं, तो आप या वहां पे ये यूज कर सकते हैं। एंड उसके बाद क्या है, हमने जो ऊपर इंस्टांस बनाया था database एंड कलेक्शन के साथ, उसके साथ हमने क्या क्वेरी मारी, फाइंड। फाइंड के अंदर हमने क्या किया, कॉन्टेक्स्ट टू डू, ये वही कॉन्टेक्स्ट है गाइस जो अभी हमने डिस्कस किया। एंड उसके बाद मैंने क्या दिया उसको, सेकंड जो पैरामीटर है उसके अंदर क्या आता है, फिल्टर। अगर आप कोई भी चीज के साथ फिल्टर करना चाहते हैं तो वो आ जाएगा। एंड उसके बाद हमारे ऑप्शनल पैरामीटर्स आ जाएंगे। देन उसके बाद ये क्या रिटर्न करेगा, एक जो कर्सर है वो रिटर्न करेगा, MongoDB कर्सर, एंड उसके बाद एक एरर।
और हमने ये दोनों जो हैं वो एक वेरिएबल में स्टोर करवा रखे हैं। कर्सर क्या है? एक कर्सर एक वेरिएबल है जिसके अंदर मोंगो, मोंगो कर्सर जो है वो हमने स्टोर करवाया हुआ है। उसके अंदर क्या है कि वो जितने भी रिकॉर्ड लेके आएगा तो वो हम डॉट नेक्स्ट जो मेथड है उससे हम जो है ग्रैब कर सकते हैं हर एक रिकॉर्ड को। तो यहाँ पे मैंने वही किया हुआ है। ये लूप बेसिकली तब तक चलेगा जब तक उसके अंदर रिकॉर्ड्स होंगे। एंड उसके अंदर मैंने क्या किया, वो डेटा के साथ उसको बाइंड करवाया हुआ है, डीकोड करवा के, ताकि जो मैं मेरा डेटा आ रहा है वो बाइंड हो सके मेरे स्ट्रक्ट के साथ। अगर कोई भी एरर आता तो उसको मैंने यहाँ पे प्रिंट करवाया हुआ है, एरर में प्रिंट, प्रिंट करवाया हुआ है। उसके बाद जो है एरे है बेसिकली, तो यहाँ पे मैंने अपेंड मेथड जो है यूज किया हुआ है एंड डेटा के साथ अपेंड करता जा रहा हूँ। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये जो क्योर था कर्सर बेसिकली तो वो समझ में आ चुका होगा। एंड यहाँ पे उसके दौरान अगर कोई भी एरर आता तो यहाँ पे वो पकड़ा जाएगा। उसके बाद हमने जो कर्सर है उसको क्लोज कर दिया उसके मेथड के साथ एंड उसके बाद डेटा को जो है वो रिटर्न करवा दिया। तो अगर गाइस किसी को भी गेट ऑल मेथड के दौरान कोई भी इशू है या कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई है तो वो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकता है ताकि मैं उसके डाउट जो है वो क्लियर कर दूँ। तो अभी हम बढ़ते हैं लास्ट, जो हमारा सेकंड लास्ट मेथड है वो क्या है, डिलीट डेटा। डेटा को डिलीट करना डीबी में से। तो यहाँ पे जो फर्स्ट लाइन है वो बेसिकली वही सेम लाइन है कि database के साथ कनेक्टिविटी एंड उसका कलेक्शन कौन सी है वो उसको एक वेरिएबल में लिया। देन हमने फिल्टर किया कि ये पर्टिकुलर जो डेटा है वही डिलीट हो और कोई डेटा डिलीट ना हो। एंड उसके बाद जो वो वेरिएबल हमने ऊपर यूज किया था उसको डॉट डिलीट वन, ये क्या लेता है, कॉन्टेक्स्ट लेता है, वही फिल्टर लेता है एंड ऑप्शन पैरामीटर्स को लेता है। तो हमने इसको कॉन्टेक्स्ट पास कर दिया। फिल्टर के अंदर हमने क्या बोला कि ये वाली आईडी जो है वो डिलीट कर दो, तो इसने वो डिलीट कर दी। एंड ये क्या रिटर्न करेगा, डिलीट रिजल्ट एंड उसके बाद एरर। डिलीट रिजल्ट को हमने यहाँ पे कंज्यूम नहीं किया हुआ क्योंकि अगर कोई गलत चीज होगी तो वो एरर के अंदर आ जाएगी, वरना हमारा जो रिकॉर्ड है वो सक्सेस हो जाएगा, मतलब जो डिलीट ऑपरेशन था वो सक्सेसफुल हो जाएगा। तो गाइज अगर किसी ने ध्यान दिया हो यहाँ पे, तो मैंने जो यूज किया हुआ यहाँ पे बीसन डॉट डी जो को जो है यूज किया हुआ है। अब बीसन डॉट डी का क्या मतलब है, ये बेसिकली क्या है कि ऑर्डर रिप्रेजेंटेशन होती है बीसन डॉक्यूमेंट की। ऑर्डर रिप्रेजेंटेशन मतलब क्या होता है कि जैसे ये यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल के तौर पे दे रखा है, अगर यहाँ पे नेम है तो उसका नाम यहाँ पे आएगा, अगर यहाँ पे कोई आप ईमेल देखना चाहते हो तो ईमेल उसके कॉमा सेपरेटर, मतलब ये पैरेंथेसिस के अंदर पर्टिकुलर एक एक जो कॉलम है वो आएगा, जो आप पर्टिकुलर फील्ड है जो उसका फील्ड नेम प्लस उसकी वैल्यू, उसके बाद नेक्स्ट जो अगर कोई वैल्यू है तो आप पैरेंथेसिस लगा के उसको ऐसे डिक्लेयर कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आप लोगों को जो बीसन डी है वो क्लियर हो गया होगा। हमने आईडी के दौरान डिलीट करवाना था तो हमने इसको ऐसे कर दिया। अगर मैं यहाँ पे नेम लिखूंगा तो मेरे को पैरेंथेसिस देने पड़ेंगे, देन उसके बाद नेम बोलना पड़ेगा, उसके कॉरस्पॉन्डिंग मेरे को कॉमा सेपरेटेड यहाँ पे नेम जो है वो मेंशन करना पड़ेगा, लाइक Go Guru. तो मेरे को ये चीज़ करनी पड़ेगी। तो अभी के लिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ये आपके लिए होमवर्क है कि आप उसको करके और मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएं, ताकि मेरे को ये पता चले कि जो हमारे यूजर्स हैं वो कितना काम कर रहे हैं। अभी लास्ट फंक्शन जो है MongoDB का, तो उसकी तरफ बढ़ रहा हूँ। तो अपडेट डेटा यहाँ पे क्या करेगा, डेटा को अपडेट करेगा। वो कैसे, अब यहाँ पे मैंने वही चीज़ की है कि जो हमारा डीबी है वो एंड उसका कलेक्शन है उसके साथ कनेक्टिविटी करने के बाद यहाँ पे उसको एक फिल्टर दिया है कि इस आईडी के ऊपर, इस आईडी के ऊपर बीसन डॉट डी, गाइस ध्यान दें, बीसन डॉट डी जो है वो हमने यहाँ पे यूज किया है एंड आईडी के साथ हमने डेटा डॉट आईडी दे दिया उसको। एंड उसके बाद अपडेट फिल्टर के अंदर हमने क्या दिया है, बीसन डॉट डी। एंड हमने यहाँ पे एक ऑपरेशन यूज किया गाइस MongoDB का, डॉलर सेट। इसका मतलब क्या है कि मतलब इस आईडी के ऊपर ये डेटा जो है वो सेट कर दो। इस डेटा के अंदर क्या है हमारा जो, जो ये वाला डेटा है इसके अंदर हमने क्या दिया हुआ है, बीसन जो है, मतलब बीसन के कीवर्ड के साथ, मतलब बीसन के साथ हमने बेसिकली फील्ड जो है वो दी हुई हैं, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो ये डेटा होगा वो अपडेट हो जाएगा। एंड उसके बाद हमने यहाँ पे दिया हुआ अपडेट वन, मतलब जो पहले रिकॉर्ड होगा वो यहाँ पे अपडेट कर दे। एंड ये क्या रिटर्न करता है, अपडेट रिजल्ट एंड एरर, दो चीज़ों को रिटर्न करता है। वही हमने यहाँ पे एरर जो है वो यहाँ पे कैच किया हुआ है एंड उसको हमने रिटर्न करवाया हुआ है और फिल्टर अपडेट यहाँ पे हमने पास किया हुआ है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये सारे मेथड्स जो थे ये क्लियर हो गए होंगे। अगर किसी का कोई भी डाउट है तो आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो अभी हम इसको रन करने वाले हैं, Go run main dot go. जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारी application है वो 9090 पे रन हो चुकी है। तो अभी मैं पोस्टमैन है जो वो यूज़ करूँगा ताकि आप लोग ये देख पाएँ कि जो डेटा है वो कैसे रिप्रेजेंट होएगा। तो गाइस अभी मैं पहले जो है गेट ऑल डेटा वाली API जो वो हिट करने जा रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ऑलरेडी एक डेटा पड़ा हुआ है। तो पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ ताकि आप लोग जो हैं वो अच्छे से इस चीज़ को समझ पाएँ। यहाँ पे मैंने डिलीट API को हिट किया तो यहाँ पे आ गया डिलीट सक्सेस। अभी हम देखते हैं इसके अंदर क्या हुआ। हमने क्वेरी पैरामीटर के अंदर यहाँ पे क्या किया, आईडी के अंदर एक आईडी पास कर दी। अभी चलते हैं डिलीट की तरफ ताकि हम जो है वो उसको अच्छे से समझ सकें। डिलीट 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 या ये रहा। हमने क्या किया, क्वेरी जो है पैरामीटर आईडी के अंदर पास किया था। हाँ जी, हमने आईडी के अंदर पास किया था, ठीक है, यहाँ पे वो मिल गया। देन हमने आईडी को क्या किया, यहाँ पे ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर चेंज किया। ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर चेंज करने के बाद हमने यहाँ पे क्वेरी मारी कि भाई इस ऑब्जेक्ट आईडी पे डेटा को जो है वो डिलीट कर दो। तो वही हमने किया। यहाँ पे प्रिमिटिव ऑब्जेक्ट आईडी आ रही थी, हाँ जी आ रही है, और हमने क्या किया, आईडी को अंदर वो आईडी पास कर दिया एंड जो है डिलीट वो कर दिया। तो गाइज अगर यहाँ पे जो डेटा है वो डिलीट नहीं हुआ होता तो हमने जो एरर है यहाँ पे कैच किया हुआ, अगर यहाँ पे कोई भी एरर आता तो वो यहाँ पे प्रिंट हो जाता।
तो अभी कोई एरर नहीं है, तो हमने यहाँ पे देख लिया जो हमारा रिकॉर्ड है वो सक्सेसफुली डिलीटेड है। अगर फिर भी किसी के मन में कोई डाउट है तो कोई बात नहीं भाई, मैं अभी आप लोगों को चेक करवा देता हूँ। तो जैसा कि मैंने यहाँ पे फिर से वही रन किया, क्या मैंने सारे रिकॉर्ड जो थे वो मतलब फेच किए, मतलब रीड किए, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे वो डेटा जो था पहले वो नहीं है। तो अभी हम दोबारा से क्रिएट कर लेते हैं। अच्छा, आपका नाम रामू है, लो रामू के नाम पे हम क्रिएट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने रामू के नाम पे एक जो डेटा है वो क्रिएट करने जा रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं जो रिस्पॉन्स में अभी आया। अभी कई लोगों के मन में ये सवाल होगा कि zero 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 क्या है। इसका मतलब बताने से पहले हम लोग ये इंश्योर कर लेते हैं कि जो हमने अभी डेटा डाला, जो रामू भैया का हमने डेटा डाला वो डीबी के अंदर चला भी गया है कि नहीं चला गया। अब डीबी के अंदर झांकने के लिए मेरे को क्या कमांड यूज करनी पड़ेगी, मोंगो एसएच, मतलब MongoDB का शेल, उसके साथ मेरा जो टर्मिनल है वो कनेक्ट हो चुका है। अगर मैं इसमें रन करता हूँ कमांड शो डीबीज, तो ये मेरे को क्या शो कर देगा, सारे भी जितने भी मेरे डीबी हैं MongoDB के अंदर वो ये सारे शो कर देगा। यहाँ पे लिस्ट ऑफ जो डीबीज हैं यहाँ पे शो हो चुके हैं। तो अब हमने कौन सा डीबी क्रिएट किया था उसको यूज करेंगे, Go Guru किया था हमने, तो हमने Go Guru जो है वह यहाँ पे लिख दिया, तो वो Go Guru के अंदर शिफ्ट हो चुका है। अब यहाँ पे अगर हम कमांड रन करते हैं शो कलेक्शंस, तो वो कलेक्शंस शो कर देगा। अगर मैं इसके अंदर डालूं अब कमांड के डीबी कलेक्शंस, मतलब हमारे जो कलेक्शन का नाम है, उसके बाद फाइंड मतलब उसमें से ढूंढो एंड जो भी रिजल्ट आएगा उसको अच्छे तरीके से दिखाना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास एक एरे आ चुका है जिसके अंदर नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं। ये एक जो पैरेंथेसिस के अंदर होता है ये क्या होता है, एक डॉक्यूमेंट होता है। अब MongoDB की जो रिप्रेजेंटेशन होती है डॉक्यूमेंट की वो किस में होती है, बाइनरी फॉर्मेट में होती है। तभी हम लोग जो है बीसन यूज करते हैं। हमने आईडी नहीं पास किया था जब हम डेटा इंसर्ट कर रहे थे, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसने जो खुद का है भी एक आईडी जो है प्राइमरी की जो है वो असाइन खुद ही कर दी ताकि हमें परेशानी ना हो। एंड जो हमने नेम एंड ईमेल दिया था वो एज इट इज यहाँ पे लिखा हुआ है। इसीलिए गाइज हमने कोडिंग लेवल पे जो था हमने बीसन यूज किया था। अगर आप लोगों को याद हो स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि ये रहा बीसन, तो इसी इसी पर्पज से हम इसको यूज करते हैं जब हम MongoDB के साथ खेल रहे होते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। एंड हमने database भी चेक कर लिया कि डेटा आ चुका है कि नहीं आ चुका। अब हम लगाएंगे गेट क्वेरी ताकि हम ये जान सकें जो हमारा डेटा है वो आ चुका है कि नहीं आ चुका। अब जैसे ही मैं डेटा गेट करने गया तो आप लोग देख सकते हैं, अगर मैं डीबी का शेल जो है साथ में ओपन करूं तो अभी आप लोग मैच कर सकते हैं जो आईडी हमने यहाँ पे देखी थी वही आईडी यहाँ पे आई है। तो मतलब क्या है गाइस, जब भी हम रिकॉर्ड फैच कर रहे हैं तो ये कहाँ से आ रहा है, डीबी में से आ रहा है। अब ये आईडी को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ एंड इसका कुछ डेटा है जो वो हम अपडेट कर देते हैं। लाइक रामू काका की जगह पे अब आ गए हैं साहिल भैया, कहते हैं मेरा नाम रामू नहीं है, आपने रामू क्यों लिखा, मेरा नाम गलत लिख दिया, आप उसको क्या कर दो, साहिल कर दो। तो जैसे ही मैंने उसको साहिल किया एंड डेटा है उसको अपडेट किया एंड हमने जो है database के अंदर चेक किया तो आप लोग देख सकते हैं सेम आईडी है जो उसके अंदर जो रामू था वो अपडेट होके क्या हो चुका है, साहिल हो चुका है। तो ये था अपडेट का क्वेरी। अगर हम फिर से डेटा जो है वो गेट करें तो आप लोग देख सकते हैं सेम आईडी के ऊपर जो साहिल भैया हैं वो अपडेट हो चुके हैं। अब आ गई है डिलीट की बारी। अब डिलीट के अंदर हमने क्वेरी पैरामीटर यूज किया हुआ है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे अगर देख पा रहे होंगे, अपडेट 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 डिलीट, या यहाँ पे सी डॉट क्वेरी मेथड हमने कॉन्टेक्स्ट में से यूज किया हुआ है, जो कि हमने इधर पोस्टमैन में देखा था कि हमने आईडी के अंदर ही वो आईडी दी हुई है। हमने यहाँ पे वही चीज चेक की एंड उसके बाद उसको किस में कन्वर्ट किया, ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर कन्वर्ट किया। ऑब्जेक्ट आईडी के, के अंदर कन्वर्ट करने के बाद हमने वो आईडी है जो डीबी के अंदर पास कर दी एंड उसको डिलीट कर दिया। तो चलिए इसको देखते हैं अब ये डिलीट होता है कि नहीं होता। तो इसने तो मैसेज तो दे दिया कि ये डिलीट हो चुका है। पहले हम जो डीबी के अंदर है वो चेक कर लेते हैं। जी हाँ, वो डिलीट हो चुका है। अभी हम गेट भी कर लेते हैं। जी हाँ, वो डिलीट हो चुका है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये जो CRUD है वो समझ में आ गया होगा। अगर किसी का फिर भी कोई फर्दर डाउट है तो वो मेरे को बता सकता है एंड मैं उसकी डेफिनेटली है जो वो हेल्प करूंगा ही करूंगा। एंड फिर भी अगर किसी का कोई डाउट है तो वो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें। आप भी ऐसे ही एक CRUD operation बनाएं, चैनल का जो यूआरएल है उसको उसके अंदर डालें, अपने डीबी में डालें, सब्सक्राइब बटन दबा दें एंड जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें, ताकि आप लोगों के पास जो मेरा डेटा है, जो मेरी नॉलेज है, जो मैं आप लोगों के साथ पहुंचाना चाहता हूं वो आपके पास पहुंच पहुंच सके। आशा करता हूं गाइस आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। Thank you for watching.